तो दोस्तों, आंध्र प्रदेश के साइंटिस्ट ने एक ऐसी काफ़ी इनोवेटिव टेक्नोलॉजी डेवलप कर ली है भारतीय रेलवे के लिए, जिसके तहत अब जो वो Bio-Toilets यूज़ करते थे, जिसके चलते काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स का उन्हें सामना करना पड़ रहा था, इन सभी प्रॉब्लम्स को इस तरह के सिस्टम ने सॉल्व कर दिया है। और ये सबसे खास बात इस तरह के सिस्टम की ये है कि ये पूरी तरह से Automated है, काफ़ी ज़्यादा चीपर है, लगभग सात गुना चीपर है Bio-Toilet से। सो, क्या है वो टेक्नोलॉजी, आइए डिस्कस करते हैं। अब भी फिलहाल Indian Railways में काफ़ी मैसिव नंबर्स में Bio-Toilets का यूज़ किया जा रहा है। आप कह सकते हो लगभग दो लाख साठ हज़ार इस तरह के Bio-Toilets को ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया गया है भारतीय रेलवे द्वारा, और ये काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को ये सॉल्व कर देता है। बट इसमें काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स भी है। अब क्योंकि यहाँ पर बैक्टीरियाज का यूज़ किया जा रहा है डिकम्पोजिशन के लिए, इसके बावजूद भी यहाँ पर काफ़ी बार ऐसा भी हो जाता है कि लोग प्लास्टिक या फिर क्लोथ मटेरियल ऐसा डंप कर देते हैं। इसके लिए काफ़ी बार आपने देखा होगा कि Indian Railways ने पोस्टर भी चिपका के रखे कि प्लास्टिक या फिर जो भी क्लोथ के मटेरियल्स है तो प्लीज़ उन्हें इस तरह के टॉयलेट्स में डंप ना करें। बट अनफॉर्चुनेटली इसके बावजूद भी काफ़ी बार इस तरह की प्रॉब्लम्स Indian Railways को फेस करनी पड़ती है। फिर ये जो भी मटेरियल्स है मैन्युअली निकालना पड़ता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा टेडियस टास्क बन जाता है। सेकेंडली, यहाँ पर डिकम्पोजिशन अब क्योंकि बैक्टीरियाज कर रहे हैं तो ये प्रोसेस भी ज़रा स्लो होता है। सो, इन्हीं सब चीज़ों को सॉल्व कर रहा है भारतीय साइंटिस्ट द्वारा डेवलप किए गए इस तरह के सिस्टम की। अब यहाँ पर इन्होंने पूरी तरह से Automated सिस्टम को डेवलप किया है। यहाँ पर इनका ऐसा कंसेप्ट है कि सेप्टिक टैंक बनाया जाएगा रेलवे ट्रैक्स के अंडर में, और फिर जैसे ही कोई ट्रेन अप्रोच होती है इस सेप्टिक टैंक के ऊपर से, तब यहाँ पर R F I D sensor के जरिए सेप्टिक टैंक की पोजीशन आसानी से रिकॉर्ड कर ली जाएगी। फिर इसे कनेक्टर के जरिए जो भी सीवेज मटेरियल होगा वो इस तरह के टॉयलेट टैंक्स में ड्रॉप कर दिया जाएगा इनटू दी सेप्टिक टैंक. और फाइनली जब ये सारा मटेरियल इस तरह के सेप्टिक टैंक में ड्रॉप कर दिया जाएगा तब ये इसका कवर भी क्लोज हो जाएगा। फिर जो भी सीवेज मटेरियल है वो एक टैंक में होगा और जो भी प्लास्टिक मटेरियल या फिर क्लोथ मटेरियल है उसे अनदर टैंक में स्टोर किया जाएगा। ह्यूमन वेस्ट को प्रोसेस करके इसे यूजेबल मटेरियल में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। फिर बचा जो प्लास्टिक क्लोथ मटेरियल उसे सेपरेट प्रोसेस से गुजारा जाएगा और ये Automated ढंग से किया जाएगा। यहाँ पर Ministry of Science and Technology ने खुद कहा है कि इस तरह की टेक्नोलॉजी स्पेशली भारतीय रेलवेज का जो एम है कॉस्ट रिडक्शन और साथ ही में time consuming anaerobic bacteria generation, इन सभी बातों को ध्यान रखते हुए डेवलप किया गया है। इनफैक्ट इस तरह की टेक्नोलॉजी को अब डेवलप भी कर लिया गया है। Department of Science and Technology ने भी इसे भरपूर सहयोग दिया है और पाँच से भी ज़्यादा नेशनल पेटेंट्स अब इन्हें मिल चुके हैं। फिलहाल ये अभी टेस्टिंग फेज में है। फाइनली Bio-Toilet की कॉस्ट से कंपेयर करें तो आमतौर पर Bio-Toilets लगाने पर रेलवे को कॉस्ट आता है वन लाख रुपी पर यूनिट का, और वहीं इस तरह की न्यू Automated टेक्नोलॉजी की कॉस्ट है मात्र फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़। और ये खुद डॉक्टर आर वी कृष्णैया जी ने कहा है। इनफैक्ट अब इन्होंने तो एम टी ई इंडस्ट्रीज के साथ भी टाइप कर लिया गया है ताकि इस तरह की टेक्नोलॉजी को अब जल्द से जल्द स्केल अप किया जा सके। वैसे आपकी क्या राय है इस तरह की टेक्नोलॉजी के बारे में, हमें ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा।